मैं हूं मुकुन पाथक मैं इस वीडियो में आपके साथ डिसकर्स करने वाला हूं Master of Computer Applications Admissions Process के बारे में है तो continuously मैं आपको update देते आ रहा हूं तो basically यहां पर गाइस मैं आपको बता दूँ कि आज का जो date है वो आपके लिए important है त्यूंकि cap round 3 यह end होने वाला है है आज right guys तो cap round 3 आज fully तरीके से end हो जाएगा जिसमें जो बचों का admissions होगा वो आगे अपना proceed करेंगे जिन बचों को seat allotment नहीं होगा वो यहीं पर अब cap round का जो admissions process है CT के उसको close कर दिया जाएगा right guys तो आज जिससे आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा यह कोई other courses में आपको फिर जाना पड़ेगा तो इसका मतलब है कि अब आपका admissions नहीं होगा आपको आप next year का वेट करना पड़ेगा यह कोई other courses में आपको फिर जाना पड़ेगा रैटना गाइस देखिए आज क्या होता है आपने क्या strategy बनाई थी फॉर्म फिलप के टाइम पर वही स्टाड़ेजी यहां पर दिखने वाली आपकी प्लानिंग अपकी स्टाड़ेजी आपका option फॉर्म यह करेगा आज की लिए कि हरे कॉलेज को चूज करने के चकर में वह बोल जाते हैं कि उनका कट आफ कम है उनका मक्स कम है तो उसाइल उनका करने पर यही लिक्कत होती है अगर आपका माक्स है तो आपको साइड में रखके आप इपने अपने अपने फोकस करें तो बैसी जो स्टाड़ेजी थी तो वह आपकी खतब हो गई है क्योंकि आज 13 नमेंबर है लेट सी यह जो अलॉट्मेंट पर अलॉट्मेंट है वो कब तक आता है क्या फाइनल राउंड गाइस अब इसका कि कोई भी स्पेसर राउंड या कोई भी राउंड नहीं होने वाला है और और अल्मोस्ट जो कॉलेज है वो स्टार्ट हो चुका हुआ है ठीक है नाइन्ट आफ नॉवेंबर से डाट इस मिन्स एक है और बहुत जल्द तरी खतब होने में भी अभी टाइम है मतलब 16th of November यह लास देट है मतलब की 17 से आप अपनी कॉलेज में जा सकते हो गाई जितनी जली आप admissions ले लो 14 से यह स्टार्ट है ठीक है 14th of November यानि कल से अगर जिन बच्छों को आज कॉलेज हो जाएगा वो कल admissions ले ले लेंगे तो व अरॉटमेंट होने वाले हैं college तो as per जैसे मैं आपको हर एक वीडियो में बोलते आया हूं कि जो आपका कोई भी list है वह evening में ही display होगा इक बट condition यहां पर यह कि sunday है आज तो let's see कि आज ही display होगा कि सीधा कल डिस्पले होगा राइट कल भी display हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आप कल से अपने admissions process को proceed कर सकते हो गाइस क्लियर समझे तो let's see देखते है अभी allotment list कव आएगा इसके बाद कोई भी strategy नहीं है कोई भी planning नहीं है कुछ नहीं है जिन बचों का admissions नहीं हुआ है वह दूसरे courses में देखिए अब देखिए कोई offline जाके courses देखिए क्योंक आप बेटर कर सकते हो तो देखिए और या तो कोई दूसरा MCA का course है तो आप दूसरे भी कोई courses में जा सकते हैं गाइस प्रिके नमबर और के आप कोई आप कोई को से सोथे होते हैं इसके अधर सौपवेर हाट्वेर नेट्वरकिंग और तो उसके एक्षा को अपनी बीडि हो सकते हो देखिए उसी courses को आप complete भी कर सकते हो देखिए यह एक valid degree हो जाती है वो भी एक valid degree होगी देखिए उससे कोई इतना फर्क नहीं पड़ेगा आप next year आप एक साल वेस्ट करने से अचाए आप कोई ना कोई course करते रहो देखिए तो जिसके वेस्पे आप next year कर सकते हो तो आपके बास दो डिगरी आ जाएगी professional courses जो आप करोगे diploma कर सकते हो आप देखिए वहां से भी courses आ सकती है और यह तो यहां से भी आपको एक degree आ जाएगी that is में जब आप job लेने जाओगे तो आपके पास high profile पे एक आपकी qualifications उटके लिखेगी right guys तो आपको panic होने की need नहीं है देखिए number of the courses market में available है आप उसम को सचीजिए and next thing जिन बचलों का allotment हो जाएगा guys देखिए तो उनको मालम में की कैसे करता है seed acceptance कैसे करना है अब इसके इंदर betterment नहीं ही आएगा guys देखिए यहां पर आप देख सकते हो कि participate candidate to whom the first time allotted is made or got betterment in the allotment और no betterment देखिए earlier seed return round 3 shall be final तो guys इसमें कोई भी betterment नहीं हाँ जो cap round 2 के बच्चे है उनका जो betterment है वो भी final betterment होगा उनके बाद भी betterment देखिए होगा आप cap round 2 और cap round 3 के अंतर कोई भी college आपको finally select करना पड़ेगा अगर आप select नहीं करते हो तो आपका भी admissions cancel कर दिया जाएगा तो यह basically यहां पर दिया हुआ है तो आपको action लेना होगा आपको betterment में cap round 2 को select करना है या cap round 3 के जो college है मैंसे कोई ए college select करने है और जिन बच्चों का cap round 3 का admissions process है वो सीधा अपना admissions confirm किजिए प्रोसेट कीजिए अपने admissions में आपको भी जो भी college लगेगा वो आपको लिन नहीं पड़ेगा इसमें कोई betterment को option नहीं है clear guys तो यह जो process है वो पूरा 14 से start होगा और 16 तक चलेगा इवनिंग 5 पीम तक आपको यहां पर पूरे document submit करने पड़ेंगे fee submit करने पड़ेंगे right and then guys यहां पर next thing के जो government college है या government added है या अगर उनमें कोई vacant seat है तो वो आगे चलके उसको display करेगी ठीक है और जो रिस्तर candidate है उनके साथ वो अपने list को share करेगी ठीक है तो जो बच्चे का इस बार admissions नहीं हो रहा है मतलब क्या आपको वेट करना पड़ेगा 17 का अगर 17 में कोई colleges है जिसका college vacant है तो उनके लिए यह है तो लेट कर सकते हो आप तो आप 17 तक का वेट कीजिए उसमें कोई list आ जाए तो वह आपको मिल जाएगी ठीक है अगर लिस्त आती है 17 की भी गाइस तो मैं आपको definitely update करूंगा क्योंकि अगर इसमें कोई seat vacant होती कोई college की seat vacant है तो वह definitely वह display करेगा ठीक है और जिन बच्चों ने उस college का form fill up किया हुआ है ठीक है या अपने college के list में डाला हुआ है तो definitely उनका नाम आई जाएगा ठीक है तो यह भी एक process यहां पर दिया हुआ है क्या आप रहूं 3 के बाद तो लेट्स ही क्या होता है और आज का जो allotment list है वो कब तक आता है इसको भी हम check करते क्योंकि यहां पर आपको कुछ doubt है कुछ queries है तो definitely आप मुझे comment section में comment करके post सकते हो thank you for watching